नमस्कार प्यारे साथियों, तो आप सबका बहुत बहुत स्वागत है MCS Academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। आज हम बात करने वाले हैं दिल्ली पुलिस की जो बम्पर भर्ती आ चुकी है एसएससी के थ्रू, उसके बारे में, जिसका काफ़ी लंबे समय से जो था बहुत सारे बच्चों को इंतज़ार था कि कब दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की भर्ती जो आने वाली है। तो फाइनली जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आ चुकी है और भर्ती भरना जो है वो एक सितंबर से शुरू हो चुकी है। जी हाँ, एक सितंबर से जो है फॉर्म फिल होना शुरू हो चुकी है। तो आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप लोगों को चाहिए, आपका जो भी सिलेक्शन प्रोसीजर है वो क्या रहेगा, क्या आपकी एज लिमिट रहेगी, कितने से कितनी उम्र तक आप जो है इसके लिए फिल कर सकते हो, क्या आपकी लास्ट डेट रहने वाली है और क्या आपका एग्ज़ाम का सिलेबस रहेगा, सब कुछ हम जल्दी से डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो शुरू करते हैं वीडियो को जल्दी से। आज हम देखेंगे, हमारे पास ये जो है आप देख सकते हो एसएससी की ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है आ चुकी है। यहाँ पर एसएससी की ऑफिशियल नोटिफिकेशन हमारे पास यहाँ पर आ चुकी है, आप पढ़ सकते हो यहाँ पर कि जो दिल्ली पुलिस की वैकेंसीज है वो आ चुकी हैं। ठीक है, जल्दी से देख लेते हैं इसकी यहाँ पर लास्ट डेट क्या रहने वाली है। तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो कि एक सितंबर 2023 से जो है शुरू हो चुकी है, अप्लाई करना शुरू हो चुका है, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरी जा रही हैं और 30 सितंबर को रात 11 बजे तक जो हो आप लोग अप्लाई कर पाओगे इस फॉर्म के लिए। ठीक है, इसके अलावा आपको 30 के बाद 3 और 4 अक्टूबर को जो है दो दिन का टाइम दिया जाएगा कि जिन बच्चों की कुछ एक जो है गलतियां रह गई हैं फॉर्म में करेक्शन का टाइम दिया जाएगा बेटा आपको दो दिन का, जो कि रहेगा 3 अक्टूबर और 4 अक्टूबर का टाइम रहेगा। और अगर बात करूं कि एग्ज़ाम कब होने वाला है तो यहाँ पर देखो आपको देखने को मिल रहा है कि जो एग्ज़ाम है वो दिसंबर 2023 में जो है कंडक्ट करवाया जाएगा एसएससी के थ्रू। एसएससी जो है इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाएगी दिसंबर 2023 में। ठीक है, तो इसके बाद बात कर लेते हैं वैकेंसीज की कि कितनी जो है वैकेंसीज जो है रहने वाली हैं दिल्ली पुलिस में मेल और फीमेल कैंडिडेट की। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेल कैंडिडेट की एग्जीक्यूटिव की लगभग 2748 वैकेंसी जो है वो रहने वाली है अनरिजर्व्ड के लिए। और इसी तरह सारी आपके लिए टोटल जो है 4453 जो है वैकेंसीज जो है रहेंगी मेल के लिए। ठीक है, एक्स सर्विसमैन मेल के लिए दो सौ छियासठ वैकेंसीज रहने वाली हैं। ठीक है, इसी के साथ साथ आपको executive male ex serviceman कमांडो की आपको वैकेंसी जो है रहने वाली है यहाँ पर 337। उसके बाद आपको फीमेल कांस्टेबल की जो एग्जीक्यूटिव की दो हज़ार चार सौ इक्यानवे जो है वैकेंसीज आप यहाँ देख सकते हो कि रहने वाली हैं, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं टोटल वैकेंसीज की, तो टोटल वैकेंसीज आपको सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस वैकेंसीज आप देख सकते हो यहाँ पर रहने वाली है। यह आपको दिया गया है सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस वैकेंसीज पर एक बहुत बड़ी भर्ती होने जा रही है दिल्ली पुलिस की, ठीक है। बहुत ही बड़ी बम्पर भर्ती जो है इस बार आपको देखने को मिलेगी और बहुत अच्छा जो है सुनहरा मौका है आपके पास यहाँ पर कि आप जो हो अपनी नौकरी ले सकते हो। दिल्ली पुलिस में जाने का जिनका सपना है उनके लिए सुनहरा अवसर है। और यहाँ पर अगर मैं आपके सामने बात करूँगा कि आपकी आयु सीमा क्या रहने वाली है अप्लाई करने की, तो आप यहाँ पर नोटिफिकेशन में देखो क्लियरली पढ़ पाओगे कि 18 से 25 वर्ष अगर आपकी आयु है तो आप जो है अप्लाई कर सकते हो दिल्ली पुलिस के लिए। यहाँ पर लिखा गया है 18 जो है मिनिमम एज है और 25 वर्ष मैक्सिमम एज रहने वाली है। और ये जो एज आपकी देखी जाएगी ये 1 जुलाई 2023 के अकॉर्डिंग देखी जाएगी। अगर 1 जुलाई 2023 को आप 18 वर्ष के हो चुके थे तो आप अप्लाई कर सकते हो, और अगर 1 जुलाई 2023 को आप 25 वर्ष से कम आयु के थे तब भी आप अप्लाई जो हो कर सकते हो। यानी कि अगर आप मान लीजिए 1 जुलाई के बाद 25 वर्ष के हुए हो, मान लो आप अगस्त में 25 वर्ष के हो गए या सितंबर में अभी 25 वर्ष के हो गए, तो आप अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि एज जो है 1 जुलाई के अकॉर्डिंग ली जाएगी। इसी के साथ साथ देख सकते हो आप एससी और एसटी के कैंडिडेट्स के लिए 5 साल की छूट रहेगी, ओबीसी के लिए 3 साल की, और जो अच्छे स्पोर्ट्समैन हैं जिन्होंने डिस्टिंक्शन हासिल किया है स्पोर्ट्स में, जिन्होंने अपनी स्टेट को प्रेजेंट किया है, यहाँ पर आप देख सकते हो जिन्होंने अपनी स्टेट को प्रेजेंट किया हुआ है, ठीक है, नेशनल लेवल में या फिर हमारी कंट्री इंडिया को रिप्रेजेंट किया है, उनको जो है 5 वर्ष की छूट जो है देखने को मिलेगी। इसी के साथ साथ और भी है जो डिपार्टमेंटल लोग हैं उनको कितनी छूट मिलेगी, एक्स सर्विसमैन अनरिजर्व 40 वर्ष तक देख सकते हैं, और ओबीसी के जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट जो हैं वो 43 वर्ष तक जो है दे सकते हैं। उसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हो किस किस को कितनी उम्र में छूट दी गई है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं आपको कहूँ कि आपका क्या क्या सिलेबस रहने वाला है, क्या प्रोसीजर रहने वाला है, तो आप यहाँ पर नोटिफिकेशन के माध्यम से देख पाओगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है आपकी क्या रहने वाली है दिल्ली पुलिस के लिए। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया डिसाइड किया गया है, अगर आपने किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से 12वीं कक्षा कर ली है तो आप लोग जो है अप्लाई कर सकते हो दिल्ली पुलिस के लिए, ठीक है। अगर आपने किसी भी एजुकेशन बोर्ड से जो है किसी भी स्टेट बोर्ड से 12वीं कक्षा पास कर ली है तो आप एलिजिबल हो दिल्ली पुलिस के इस एग्ज़ाम के लिए। इसके अलावा अगर कोई दिल्ली पुलिस के हमारे जो वर्किंग में अभी कोई भी हमारे स्टाफ के मेंबर हैं, अगर उनके बच्चे हैं तो अगर उन्होंने इलेवेंथ पास कर लिया है, ट्वेल्थ अपीयरिंग में है, तो वो भी इस पेपर को भर पाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है क्लियरली कि अगर जो डिपार्टमेंटल लोग हैं वो इलेवेंथ पास कर चुके हैं उनके बच्चे तो आ जाएंगे। उसके बाद देखो एक और जो मेल कैंडिडेट रहने वाले हैं उनके पास एलएमवी लाइसेंस होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप मेल कैंडिडेट हैं दिल्ली पुलिस कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव के लिए आप लोग अप्लाई करना चाहते हो तो आपके पास एलएमवी लाइसेंस यानी कि कार या बाइक, यहाँ पे लिखा है मोटरसाइकिल और बाइक, यानी कि सॉरी मोटरसाइकिल और कार, ठीक है, आपके पास या तो फोर व्हीकल या टू व्हीलर का लाइसेंस जो है होना चाहिए। जैसा कि आपने देखा था चंडीगढ़ पुलिस की हाल ही में जो है नोटिफिकेशन आई थी, उसमें बाइक और कार दोनों का लाइसेंस मांगा गया था, परंतु इसमें ऐसा नहीं, इसमें क्लियरली लिखा हुआ है मोटरसाइकिल और कार, यानी कि या तो मोटरसाइकिल या कार का आपके पास है तो चलेगा, परंतु लर्नर लाइसेंस नहीं चलेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है क्लियर, लर्नर लाइसेंस जो है वो नहीं चलेगा, आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि क्या आपका सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है, क्या आपका यहाँ पर जो है रहने वाला है सिलेबस एग्जाम के लिए, सब कुछ डिटेल में देखेंगे किस से आपको कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। उससे पहले सेंटर की यहाँ पर देखो, सेंटर की बात करते हैं, सेंटर की बात कर लेते हैं। यहाँ पर दिया गया है साफ साफ। अब बहुत सारे बच्चों के मन में ये ख्याल होता है कि दिल्ली पुलिस की भर्ती है तो क्या पता हमें दिल्ली जाकर जो है एग्ज़ाम देना पड़ेगा, रिटन एग्ज़ाम देना पड़ेगा, या फिर हमें पीटी और पीएसटी के लिए दिल्ली जाना पड़ेगा। तो बेटा मैं आपको बता दूं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप किसी भी स्टेट में जो है, जिस भी स्टेट से आप अप्लाई करोगे, जिस स्टेट के आप रहने वाले हो, आप उसी स्टेट में अपने नज़दीकी सेंटर में पेपर दे सकते हो। हर स्टेट में एसएससी के सेंटर्स जो हैं आपको मिल जाएंगे। और आप जब भी फॉर्म को फिल करोगे एसएससी के ऑफिशियल साइट पे, जो S S C dot nic dot in site है, उस पर वेबसाइट पर जब आप जाके फॉर्म फिल करोगे तो आपको तीन प्रेफरेंस जो है भरने हैं कि कौन कौन से प्रेफरेंस पर आप रखोगे किस किस सेंटर को, ठीक है। तो उन्हीं प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग आपको सेंटर जो है इशू किए जाते हैं। तो आप अपने नज़दीकी सेंटर को प्रेफरेंस में भर सकते हो और वही सेंटर जो है वहां पर जाकर आप जो एग्ज़ाम दे पाओगे। यहाँ पर आप क्लियरली देख पाओगे हर एक स्टेट में जो है आपको सेंटर देखने के लिए मिल जाएंगे। बहुत सारे सेंटर यहाँ पर आपको दिए गए हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको दिल्ली जाना पड़ेगा। उसके बाद देखो बेटा, यहाँ पर आपको क्लियरली मेंशन किया गया है नोटिफिकेशन में कि आपका सीबीटी होने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन सीबीई होने वाला है आपका, ठीक है। यानी कि आपका MCQ based multiple choice question based exam होगा, जिसमें आपको पता ही है कि चार ऑप्शन दिए होते हैं, आपको सही ऑप्शन टिक करना होता है, परंतु ओएमआर पे नहीं होगा, ऑफलाइन नहीं होगा, ऑनलाइन एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, 100 क्वेश्चन इस एग्जाम में रहने वाले हैं, ठीक है। अब देखते हैं किस सब्जेक्ट से कितनी वेटेज रहने वाली है, किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, जल्दी से देख लेते हैं। तो आपको यहाँ दिया गया है कि जनरल नॉलेज, जीके और करंट अफेयर से आपको जो है कुल 50 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एग्जाम में, और इनकी वेटेज जो है एक प्रश्न की एक मार्क्स की रहेगी, 50 क्वेश्चन 50 अंक आपको देंगे, ठीक है। उसके बाद रीजनिंग, रीजनिंग में आपको देखने को मिलेंगे 25 क्वेश्चन और 25 ही आपको यहाँ पर अंक देंगे। ये हर एक क्वेश्चन का आपको एक मार्क्स मिलेगा। उसके बाद maths, numerical ability, 15 question maths से आएंगे और 15 ही नंबर ये आपको देंगे, ठीक है। उसके बाद आपको फंडामेंटल्स कंप्यूटर का भी आएगा, कंप्यूटर के बेसिक भी आपको पूछे जाएंगे, जैसे M S Excel, M S Word और कम्युनिकेशन के बारे में आपको 10 क्वेश्चन कंप्यूटर से आने वाले हैं और 10 मार्क्स के ये रहेंगे। कुल मिलाकर आपको 100 प्रश्न जो है देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम में और आपको 100 ही मार्क्स का पेपर होगा। 90 मिनट का समय आपको मिलेगा, डेढ़ घंटे में आपको ये पेपर करना है, 90 मिनट में आपको 100 क्वेश्चन करने हैं। और यहाँ पर लिखा है कि ये आप लाइन पढ़ सकते हो, if there be negative marking of 0.25 marks for each wrong answer, candidate are therefore advised to keep this in the mind while answering the questions. देखो आपको क्लियर किया गया है कि नेगेटिव मार्किंग भी आपको देखने को मिलेगी। अगर आप एक प्रश्न को सही करते हो तो आपको उसका एक नंबर मिलने वाला है, परंतु आप किसी प्रश्न को गलत करते हो तो 0.25 जो है आपके मार्क्स जो है कटने वाले। आपको दिखाई देगा कि एक चौथाई जो है यहाँ पर 1/4 नेगेटिव मार्किंग दी गई है, ठीक है। और उसके अलावा अगर मैं बात करूं आपकी फ़ीस की तो 100 रुपये फ़ीस जो है यहाँ पर रहने वाली है आपकी, ठीक है। 100 रुपये जो है एग्ज़ाम फिल करने की फ़ीस रहने वाली वाली है, जो कि एक बहुत ही कम फीस है। मात्र 100 रुपये की फ़ीस में आप लोग जो है इस एग्ज़ाम को फिल कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। सबसे पहले आपका जो है आपका पहले रिटन एग्ज़ाम होगा। सिलेक्शन प्रोसीजर में रिटन एग्ज़ाम जो बच्चे क्लियर कर लेंगे उनकी मेरिट लिस्ट आएगी, उनको बुलाया जाएगा पीएसटी यानी कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और पीईटी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में। फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट यानी बेटा आपकी हाइट, वेट, चेस्ट ये सब किया जाएगा और पीईटी में आपका जो है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट आपको रनिंग करनी पड़ेगी और लॉन्ग जंप, हाई जंप जो है वहां पर आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो देख लेते हैं पीईटी में क्या क्या रहने वाला है। पीईटी में आपको अगर आप लोग अप्लाई कर रहे हो तो आपको 1600 मीटर की रेस जो है वो पूरी करनी है 6 मिनट के टाइम में। उसके बाद आपको लॉन्ग जंप लगाना होगा 14 फीट का और हाई जंप जो है 3 फीट 9 इंच का, ये मेल कैंडिडेट के लिए है, ठीक है। और अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं और 30 वर्ष से 40 वर्ष की आयु में हैं तो आपको 7 मिनट में 1600 पूरी करनी है। अगर आपकी आयु चालीस वर्ष से ज़्यादा है तो आपको 8 मिनट में पूरी करनी है 1600 मीटर। उसी के साथ आपको लॉन्ग जंप और हाई जंप में भी रिलैक्सेशन मिलेगी अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख लेते हैं कि जो भी आपका पीएसटी और पीटी होगा उसमें फीमेल कैंडिडेट का क्या रहेगा, ठीक है। मेल कैंडिडेट की अगर मैं बात करूं सबसे पहले तो मेल कैंडिडेट का पीटी हमने देख लिया। पीएसटी में आपको फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में आपको जो है 170 सेंटीमीटर जो है मिनिमम हाइट रिक्वायर्ड है। अगर आपकी हाइट 170 सेंटीमीटर है तभी आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपकी हाइट 170 सेंटीमीटर से कम है तो आप एलिजिबल नहीं हो इस पोस्ट के लिए, ठीक है। तो परंतु यहाँ पर आप देख सकते हो कि अगर कोई जो है वो हिल एरिया से कैंडिडेट है तो उसको 5 सेंटीमीटर छूट मिलने वाली है। जैसे कि अगर आप गोरखाज, गढ़वालीज, कुमाऊं, डोगराज वगैरह में आते हो, आपको पता है जो हिमाचल के लोग हैं वो आते हैं डोगराज में, जो हमारे यूके के लोग हैं उत्तराखंड के वो लोग भी है कुमाऊं में आते हैं और डोगराज में उनको भी छूट मिलती है। उसके अलावा यहाँ पे देखो क्लियरली कहा गया है कि अगर आप सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, ठीक है, असम, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर या लेह लद्दाख के रहने वाले हो तो आपको 5 सेंटीमीटर छूट मिलेगी, यानी कि 165 सेंटीमीटर से जो है आपका काम चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं फीमेल कैंडिडेट्स की तो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए जो है यहाँ पर सेम 1600 मीटर की रनिंग रहने वाली है, उनको 8 मिनट में पूरी करने पड़ेगी ये रनिंग। उसके बाद लॉन्ग जंप भी 10 फीट का देखने को मिलेगा, 3 फीट का हाई जंप जो है देखने को मिलेगा फीमेल कैंडिडेट को, ठीक है। उसके बाद अगर हाइट की बात की जाए तो फीमेल कैंडिडेट की जो हाइट है वो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर यानी कि 157 सेंटीमीटर जो है मिनिमम होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपकी हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर या उससे अधिक है तो आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए दिल्ली पुलिस कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव की भर्ती के लिए, ठीक है। उसके बाद अगर आप हिल एरिया से हैं, जैसे आप हिमाचल से, नागालैंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर से, कश्मीर, जम्मू और लेह लद्दाख से हैं तो आपको 2 सेंटीमीटर की छूट मिलेगी, यानी कि 155 सेंटीमीटर से जो है आपका काम जो है वो चल जाएगा, ठीक है।
उसके बाद जो मेल कैंडिडेट हैं उनके लिए चेस्ट का भी जो है, उनके लिए चेस्ट भी यहाँ पर बताया गया है कि मिनिमम चेस्ट उनकी कितनी होनी चाहिए। आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन में जो मेल कैंडिडेट है उनकी मिनिमम 81 सेंटीमीटर, इक्यासी सेंटीमीटर जो है चेस्ट होनी चाहिए और 4 सेंटीमीटर मिनिमम एक्सपेंशन होनी चाहिए, यानी कि बिना फुलाए आपकी छाती होनी चाहिए इक्यासी सेंटीमीटर और फुलाकर जब सांस लेके आप उसको फुलाओगे तो आपकी छाती मिनिमम पचासी सेंटीमीटर होनी चाहिए, यानी कि जितनी आपकी बिना फुलाए है उससे आपको कम से कम चार सेंटीमीटर अधिक होनी चाहिए फुलाकर, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पर भी आपको पाँच सेंटीमीटर का देखने को मिलता है रिलैक्सेशन, जो पाँच सेंटीमीटर की रिलैक्सेशन है चेस्ट में भी आपको देखने को मिलती है हिल एरिया से, जो भी डोगराज वगैरह है उनको पाँच सेंटीमीटर की रिलैक्सेशन जो है दी जाती है, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर हो गया। अब देखेंगे नेक्स्ट क्या होगा। आपका रिटर्न क्लियर हो गया, आपका ग्राउंड क्लियर हो गया, अब आपका क्या होगा, अब आपको बुलाया जाएगा मेडिकल के लिए, ठीक है। और मेडिकल में जो भी है आपका मेडिकल किया जाएगा, मेडिकल एग्जामिनेशन आपका किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर लिखा गया है कि टैटूज वगैरह के बारे में लिखा गया, देख लीजिए, content tattoos depicting religious symbol और figurine and the name as followed in the Indian Army shall be permitted। कहता है कोई धार्मिक नाम वगैरह लिखा है और अगर आपको जैसा कि पता है इंडियन आर्मी के रूल्स अकॉर्डिंग अगर वो आपका रिलीजियस आता है कोई भी टैटू जो है नाम वगैरह तो वो आपका परमिट किया जाएगा, उसके अलावा अन्य को परमिट नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद मैं आपको बता दूं कि जो भी बच्चे हैं सबसे पहले उनका जो है रिटन एग्जामिनेशन होने वाला है दिसंबर में। आपका एग्ज़ाम जो है टेंटेटिव बताया गया है दिसंबर में आपका एग्ज़ाम होगा। उसके बाद आपका जो है पीएसटी और पीईटी करवाया जाएगा और उसके बाद जो बच्चे पीएसटी पीईटी और रिटन एग्जामिनेशन दोनों को क्लियर कर लेंगे उनको बुलाया जाएगा मेडिकल के लिए, और मेडिकल क्लियर करने के बाद आप सक्सेसफुली जो है रिक्रूट किए जाओगे दिल्ली पुलिस में एज कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव, ठीक है। आप जो हो एग्जीक्यूटिव कांस्टेबल के पद पर रखे जाओगे दिल्ली पुलिस के, दिल्ली पुलिस के अंदर, ठीक है। ये बहुत ही सुनहरा अवसर है, बहुत ज़्यादा आपको देखने, आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, बहुत बड़ी मात्रा में आपको वैकेंसीज, बम्पर वैकेंसीज जो है वो एसएससी की तरफ से लागू की गई है। आप देख सकते हो कि चार हजार प्लस, ठीक है, साढ़े चार हजार से अधिक जो है भारतीयों को यहाँ पर मौका मिल रहा है दिल्ली पुलिस ज्वाइन करने का, तो प्लीज़ इस मौके को ना गंवाएं। और बहुत ही कम समय जो है एग्ज़ाम के लिए बचा है, तो आप जो हो अभी से अपनी तैयारी शुरू कर दें। और अगर किसी बच्ची ने अभी तक तैयारी शुरू नहीं की है तो मैं आपको बता दूं कि आप जुड़ सकते हैं हमारे ऐप के थ्रू हमारे साथ। हमारा ऐप जिसका नाम MCS Live Guru है आपको देखने को मिल जाएगा प्ले स्टोर पर। उसके उसके अंदर आपको दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का बैच जो है वो शुरू हो चुका है। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की भर्ती की तैयारियां बहुत सारे बच्चों ने शुरू कर दी है। एक सितंबर से बैच बैठ चुका है और ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों कोर्सेज जो हैं शुरू कर दिए चुके हैं। तो अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया है तो आप एक बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में जो है एनरोल कर सकते हो और तैयारी कर सकते हो दिल्ली पुलिस की हमारे ऐप के थ्रू, जिसके अंदर आपको लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड क्लासेस और जो भी पढ़ाया जाएगा उसकी पीडीएफ्स, डाउट सेशन और स्टूडेंट हेल्पलाइन जैसी फैसिलिटीज़ जो है दी जाएंगी। तो अगर आपने अभी तक ऐप इंस्टॉल नहीं किया, एनरोल नहीं किया है, तो जल्दी से प्ले स्टोर से ऐप को एनरोल कर लीजिए, ऐप को डाउनलोड करके अपने आप को एनरोल कर लीजिए और बहुत ही एक अफोर्डेबल प्राइस में तैयारी शुरू कर दीजिए दिल्ली पुलिस की। और मैं आपको ये एश्योर करवा देता हूँ कि दिल्ली पुलिस की तैयारियों में हमारी तरफ से कोई कमी नहीं रहने वाली। हम आपको हंड्रेड परसेंट एश्योर करवाएंगे कि आप उन तैयारियों के माध्यम से अपने एग्जाम में अच्छे मार्क्स लेके सिलेक्ट हो पाओगे, ठीक है। तो अगर आप मेहनत करने को तैयार हैं तो हम भी मेहनत करवाने को तैयार हैं। आज ही जल्दी से जाइए प्ले स्टोर पर और ऐप को इंस्टॉल करके ऑनलाइन कोर्स में एनरोल कर सकते हो या ऑफलाइन के लिए भी आप अकेडमी में आ सकते हो। तो ये थी हमारी दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की हमने देखी नोटिफिकेशन। तो ऐसी एसएससी जीडी की भी बहुत जल्दी आपको वैकेंसीज देखने वाली हैं। आपको अक्टूबर तक वैकेंसी जो है वो देखने को मिलेंगी एसएससी जीडी की, ठीक है। उसके बाद स्टेट एग्जाम्स की भी आपको हिमाचल प्रदेश स्टेट एग्जाम की भी काफ़ी ज़्यादा जो है वो नोटिफिकेशंस देखने को मिलेंगी। तो आज ही तैयारी शुरू कर दीजिए, ठीक है। वक्त बहुत कम बचा है एग्जाम के लिए। ऐसी और नोटिफिकेशन अगर आप देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो भी नई नोटिफिकेशन आती है वो आपको इस हमारे जो भी हमारा यूट्यूब ऑफिशियल जो हमारा यूट्यूब का चैनल है MCS Academy, उस पर आपको नई नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिलेंगी। तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। मिलेंगे बहुत जल्द एक नई वैकेंसीज की नोटिफिकेशन के लिए। तब तक खुश रहिए, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।